ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से हम भून लेंगे, बिल्कुल ब्राउन कलर का। और देखिए इस तरीके से। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए सेवई लेके आई हूँ, जो दूध वाली सेवई होती है, बहुत टेस्टी होती है। आज जो मैं तरीका आपको बताने वाली हूँ सेवई का, अगर आप इस तरीके से बना लेंगे तो सबको बहुत पसंद आएगी। चीज़ें सब वही हैं लेकिन बिल्कुल अलग है बनाने का तरीका। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने ताज़ा नारियल लिया है, ये काजू है, बादाम है और ये मखाना है और ये किशमिश है। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप ले सकते हैं। अगर आपके पास ताज़ा नारियल नहीं है तो आप सूखा नारियल ले लीजिए। और ये सेवई है, जो मोटी वाली सेवई पैकेट की आती है वो है, एक पैकेट मैंने पूरा लिया है। और अब हम डालेंगे कढ़ाई में घी। एक चम्मच और घी डाल देंगे। ये दो चम्मच देसी घी है और गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे सारे ड्राई फ्रूट्स को। अगर आपके पास ताज़ा नारियल नहीं है तो आप सूखा नारियल ले लीजिए, उससे भी टेस्ट अच्छा आता है। और इसे चलाते हुए हम भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे, बिल्कुल ब्राउन कलर का। और ये देखिए इस तरीके से ब्राउन हो गया है तो सारे ड्राई फ्रूट्स को हम निकाल लेंगे। और उसी घी में अब हम डाल देंगे सेवई को। सेवई को भी हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पे धीरे धीरे भूनेंगे चलाते हुए। हाई फ्लेम पे नहीं करना है, नहीं तो वो जल जाएगी, इसलिए धीरे धीरे स्लो फ्लेम पे भुनिए। अच्छा सा कलर आएगा बिल्कुल ब्राउन कलर का। और इसी तरीके से भुनना है। और ये देखिए बिल्कुल ब्राउन कलर हो गया है और इसे भी अब हम निकाल लेंगे। और इसमें डालेंगे हम अब एक कप चीनी, आधा कप चीनी और डाल देंगे। टोटल डेढ़ कप चीनी है। और इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, इसको स्लो फ्लेम पे ही ऐसे हमें चलाना है जब तक चीनी पिघल ना जाए। और ये देखिए चीनी पिघलने लगी है, इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला है, बिल्कुल इस तरीके से चाहिए। और इसमें अब हम डालेंगे आधा ग्लास दूध। फ्लेम को स्लो ही रखेंगे क्योंकि ये बहुत ऊपर तक आता है। और इसे अब हम चला देंगे। ये देखिए कढ़ाई में बहुत ऊपर तक आ रहा है, इसलिए फ्लेम को हमेशा स्लो रख के ही दूध डालिए। और एक ही बार ज़्यादा नहीं, आधा एक गिलास दूध ही डालिए इसमें। और इस तरीके से इसे चलाना है, चलाते हुए मिला देना है। आप इस तरीके से सेवई बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगी और इसका टेस्ट बिल्कुल मिठाई जैसा होता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इसे। और देखिए ये दूध और चीनी बिल्कुल अच्छे से मिल गया है, तो इसको इसी तरीके से चला देंगे। और इसमें जब थोड़ा बॉयल आने लगेगा तब हम दूध ऐड करेंगे। और ये देखिए बॉयल होने लगा है, अब हम इसमें दूध डाल देंगे। ये मैंने पूरा एक लीटर दूध लिया है, फुल क्रीम दूध है। और अभी हम फ्लेम को तेज कर देंगे और इसको चलाते हुए मिला देंगे हम। और देखिए इसमें भी बॉयल आने लगा है पूरा अच्छे से, अच्छे से इसे चला देंगे। और इसमें अब हम डाल देंगे सेवई को।
जब दूध बॉयल होने लगता है तभी सेवई को डालना चाहिए, उससे सेवई बहुत अच्छे से पकती है। और ये सारी सेवई हमने डाल दी है और इसे भी अभी हम चला देंगे। फ्लेम अभी हाई पे है बिल्कुल। और इसमें अब हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने फ्राई करके रखे हैं। और इन सबको अच्छे से हम मिलाते हुए चला देंगे। और अभी हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम फ्लेम पे। और ये देखिए इसमें बॉयल आने लगा है और इसमें हम डाल देंगे हरी इलायची कूट के। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो आप वो ऐड कर दीजिए। और इसे चलाते हुए हम पकाएंगे। और ये देखिए दूध भी बिल्कुल गाढ़ा हो गया है, सेवई का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। और आप देख सकते हैं सेवई भी अच्छे से पक गई है, दूध के साथ एकदम गिर रही है, मिक्स हो गई है पूरी अच्छे से। तो अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। आप चाहें तो इसे ठंडा सर्व करिए या आप इसे गर्मा गर्म सर्व करिए। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और ये बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप इस तरीके से बना के खाएंगे तो आप बार-बार बनाएंगे। अगर कोई त्योहार है या अगर कोई ख़ास मौका है या आपके यहाँ मेहमान आ रहे हैं तो आप इस तरीके से ज़रूर बना के खिलाइए उन्हें, तारीफ़ किए बिना थकेंगे नहीं वो। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।